हेलो एवरीवन, आज के लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस के इस वीडियो के अंदर हम आपके सामने Management के ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि आपके NTA एग्जाम में डेफिनेटली जो है इनसे रिलेटेड डेफिनेटली कॉन्सेप्ट आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। और ये वो क्वेश्चन है जो आपके जो अभी अपकमिंग एग्जाम जो आने वाला है NTA UGC NET का Library Science के, वहां पर ये जो है ये क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे आपके रिवीजन के लिए। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा और अगर अभी तक आपने इस YouTube चैनल को Subscribe नहीं किया है, subscribe this channel, like this video and please share this video. तो जैसा कि हम लोगों ने आपके लिए NTA UGC NET specially library and information science के लिए पूरी एक कंप्लीट सीरीज हम लोग जो है आपके सामने लेके आ रहे हैं, तो उन्हीं को ध्यान में रखते हुए ये सीरीज, यही वीडियो जो है इसी सीरीज का जो है नेक्स्ट वीडियो है। तो आइए एक एक करके इन क्वेश्चन को आपके साथ डिस्कस करते हैं और इन क्वेश्चनों में अगर आपको कहीं भी डाउट आता है तो आप कमेंट करिएगा, डेफिनेटली उसके जो रिप्लाई है हम आपको कमेंट सेक्शन में देंगे। तो आपके सामने क्वेश्चन है, तो देखिए क्वेश्चन हम लोगों ने जिस तरह से आपके एग्जाम में हिंदी और इंग्लिश दोनों में आता है क्वेश्चन, तो वहां पे उसी बात को ध्यान में रखते हुए, उसी फॉर्मेट को ध्यान में रखते हुए इन क्वेश्चंस को आपके सामने लेके आया गया है। तो आइए पहला क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं। Who has given the four framework model of leadership? तो जो हमारा जो फोर फ्रेमवर्क फ्रेमवर्क मॉडल है लीडरशिप का, जो नेतृत्व करने का जो हमारी जो लीडरशिप के जो फोर फ्रेम मॉडल है वो किसने दिया था, हमें यहाँ पर उनका नाम मेंशन करना है। तो सबसे पहले मैं अगर मैं ऑप्शन की बात करूं तो पहला ऑप्शन है Robert Tenenbaum and Warren H Schmidt, then Bolman and Deal, then इसके बाद है डब्ल्यू जे रेडिन और नेक्स्ट ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन है रॉबर्ट आर ब्लैक। तो देखिए यहाँ पे केवल हम लोग केवल उनके आंसर को ही डिस्कस करेंगे आपके साथ। तो जो हमारा इसमें जो करेक्ट आंसर है वो है बॉलमैन एंड डील। तो याद रहेगा आपको बॉलमैन एंड डील जो है ये इसका करेक्ट आंसर है, यानी इन्होंने ही जो है आपका जो फोर फ्रेमवर्क मॉडल है जो कि लीडरशिप का एक इंपॉर्टेंट सिद्धांत है उसको जो है उन्होंने बताया था। तो please mark second as a correct answer. तो आप चाहें तो जिस तरह से मैं क्वेश्चंस को आपके सामने रीड आउट कर रहा हूं, आप वीडियो को पॉज करके उसके आंसर को देने की कोशिश कर सकते हैं, then उसके बाद मैं उसके आंसर को आपको बता भी रहा हूं। ओके, तो बॉलमैन एंड डील जो है इन्होंने फोर फ्रेमवर्क मॉडल लीडरशिप का बताया था, जो कि Management का एक इंपॉर्टेंट थ्योरी है। तो डेफिनेटली इसके ऊपर अगर आपको फोर फ्रेमवर्क मॉडल के ऊपर अगर आपको कंप्लीट थ्योरी चाहिए तो भी आप मुझे कमेंट में देख के बताइएगा। Next question, question number two, which of the following is not a human resource planning technique? यानी इनमें से जो मानव संसाधन नियोजन का कौन सी तकनीक नहीं है। ओके, तो ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग टेक्निक के अंदर हम लोग किसको नहीं रखते हैं? ऑप्शन आपके सामने है expert estimate technique, ranking technique, trend projection technique और लास्ट में आता है हमारा मॉडलिंग टेक्निक। तो अगेन हमें यहां पर जो है बताना है कि कौन सी इसमें ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग टेक्निक के अंदर नहीं आता। तो देखिए यहाँ पे जो बी है रैंकिंग टेक्निक जो है ये रिसोर्स प्लानिंग टेक्निक का, ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग टेक्निक की ये प्लानिंग टेक्निक नहीं है। तो रैंकिंग टेक्निक जो है जनरली जब हम लोग पर्सन के वर्क को उसके उसका जो कार्य होता है, जो लोगों के, जो उनकी पूरी टीम का जो वर्क होता है, उनको जब हम लोग दिखाते हैं, दर्शाते हैं, तब हम लोग उस रैंकिंग टेक्निक का यूज करते हैं जनरली। तो रैंकिंग टेक्निक जो है यहाँ पर इसका आंसर नहीं है, तो please mark second as a correct answer. Okay, next question, question number three, training of professional staff within a library school, यानी जो पुस्तकालय के अंदर जो कर्मचारी होते हैं उनकी जो प्रशिक्षण होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? Performance appraisal, off site training, job rotation या फिर डी मोटे, जिसे जैसे हमारा जो है प्रमोशन होता है ऐसे ही एक डिमोशन होता है। ओके, तो यहां पर अगर हम लोग लाइब्रेरी प्रोफेशनल के जो वर्क करने का जो ट्रेनिंग जो ट्रेनिंग होता है उसे क्या कहते हैं ये हमें बताना है। तो देखिए परफॉर्मेंस अप्रेजल जो होता है ये तो तब दिया जाता है जब फीडबैक दिया जाता है किसी कर्मचारी के कार्य का। ओके, तो ये तो इसका आंसर नहीं होगा। ऑफ साइट ट्रेनिंग तब दी जाती है, एक होती है ऑन साइट ट्रेनिंग, एक होती है ऑफ साइट ट्रेनिंग। मान लीजिए कोई प्रोडक्ट किसी कंपनी में बन रहा है और वो प्रोडक्ट किसी एक एक पर्टिकुलर कंपनी का, यानी कंपनी ए ने कंपनी ए ने कंपनी बी को अपना एक प्रोडक्ट बनाने के लिए दिया, तो जो कंपनी जो इस प्रोडक्ट को बना रही है वो कंपनी है बी और जिसके प्रोडक्ट को बना रही है वो है ए। अगर उस प्रोडक्ट को उसी कंपनी के अंदर बनाया जाएगा जहां पर वो लॉन्च होना है तो उसे हम लोग कहते हैं ऑन साइट ट्रेनिंग। ओके, और अगर अपनी पेरेंट कंपनी के अंदर ही, यानी जो कंपनी इस प्रोडक्ट को बना रही है अगर वहां पे ये बनाया जाएगा उसे कहते हैं हम लोग ऑफ साइट ट्रेनिंग। ओके, तो ये भी इसका आंसर नहीं है। और डिमोशन तो इसका आंसर होगा ही नहीं, क्योंकि ना तो हम हम तो केवल ट्रेनिंग की बात कर रहे हैं, हम डिमोशन की बात कर ही नहीं रहे। तो बचा हमारा एक करेक्ट आंसर जॉब रोटेशन। क्या कहते हैं? जॉब रोटेशन, क्योंकि जो भी लाइब्रेरी के अंदर जितना भी स्टाफ होता है उसको हर तरह के वर्क जो कि स्पेशली लाइब्रेरी के अंदर किए जाते हैं उनकी ट्रेनिंग दी जाती है और इसी को हम लोग जो है जॉब रोटेशन कहते हैं। तो please mark three as a correct answer.
याद रहेगा, थ्री जो है इसका करेक्ट आंसर है। Next question, question number four, who propounded the achievement motivation theory, यानी अचीवमेंट मोटिवेशन थ्योरी को किसने, कौन लेकर आया था, ये हमें बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, एल्डरफर, मैकलैंड, हेसबर्ग, मैकग्रेयर, तो उनका नाम बताना है। तो देखिए अचीवमेंट मोटिवेशन थ्योरी का अगर हम लोग सिद्धांत के बारे में बात करें तो मोटिवेशन थ्योरी जब कब आती है, मोटिवेशन थ्योरी तब आती है जब हम लोग एम्प्लॉइज की बात करते हैं, यानी हमें अपने वर्क को, एम्प्लॉइज को किसी कार्य को करने के लिए उन्हें उत्साहित करना है। तो यहाँ पर एक और टर्म जोड़ दिया, अचीवमेंट। सपोज करिए आपका एक टास्क है और उस टास्क का कोई पर्टिकुलर एंड रिजल्ट है, अगर आप उस एंड रिजल्ट को अचीव कर लेंगे तो डेफिनेटली वो अचीवमेंट में आ जाएगा। तो उस एंड रिजल्ट को अचीव करने के लिए, एंड रिजल्ट को पाने के लिए जो एक तरह की एक जो जो प्रेरणादायक सिद्धांत है वो किसने दिया था, तो ये हमें उनका नाम बताना है। तो जो ये मैकलैंड है, इन्होंने जो है इस थ्योरी को बताया था, तो प्लीज आप उसका ध्यान रखिएगा। और ये किस ईयर में दिया था, आप मुझे उस ईयर का नाम यूट्यूब में मेंशन करके बताएंगे। कुछ काम आपके लिए कमेंट में छोड़ रहा हूं मैं, आप डेफिनेटली इसका मुझे आंसर बताइएगा कि जो अचीवमेंट मोटिवेशन थ्योरी मैकलैंड ने दी थी वो किस ईयर में दी थी। तो please mark second as a correct answer, second जो है वो करेक्ट आंसर है। Okay, next question, question number fifth, which of the following are elements of job description. यानी हम लोग जब लोग जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करते हैं, जिसको हम लोग कह सकते हैं आ, कोई भी कार्य विवरण की बात करते हैं, इनमें से कौन-कौन से ऐसे तत्व हैं जो हमारे कार्य विवरण के अंतर्गत आएंगे। ओके, ऑप्शन है आपका job summary, job identification, job satisfaction, job activities and procedure and job motivation. तो अगर आप यहां पर देखें, हमें एलिमेंट उन तत्वों के बारे में बताना जो कि हमारे कार्य विवरण के बारे में बात कर रहे हैं। तो देखिए जॉब समरी तो डेफिनेटली आएगा ही आएगा, यानी जो भी कार्य का आप कार्य क्या करने जा रहे हैं तो उसकी समरी, उसका सारांश देना जरूरी है। जॉब आइडेंटिफिकेशन, भाई जब भी कोई कार्य हम लोग करते हैं तो उसको आइडेंटिफाई किया जाता है कि इस कैटेगरी में हम लोग उसको रखेंगे, तो ये भी आएगा। तो ए और बी तो आएंगे आएंगे। जॉब सेटिस्फैक्शन इसके अंदर आएगा नहीं, क्योंकि जॉब सेटिस्फैक्शन ये जो है ये एम्प्लॉय की तरफ से है, ना कि जॉब की तरफ से, तो ये नहीं आएगा। जॉब एक्टिविटीज एंड प्रोसीजर ये जरूर आएगा, तो ए बी और डी तो आएंगे ही आएंगे। ओके, और जॉब मोटिवेशन देन अगेन ये जो है आपकी मोटिवेशन थ्योरी के अंदर आती है, तो ये भी नहीं होगा। तो हमारा जो करेक्ट आंसर है ए बी डी, तो करेक्ट आंसर क्या हुआ, दो, सेकंड, सेकंड जो है हमारा करेक्ट आंसर है, याद रहेगा, यानी सेकंड को मार्क करिएगा और आप भी मुझे कमेंट में इनके आंसर बताइएगा। तो next question, question number six, What is span of control, यानी जो हमारा स्पैन ऑफ कंट्रोल होते हैं, यानी जो नियंत्रण अवधि होती है, वो उससे हम लोग क्या समझते हैं। ऑप्शन आपके सामने है, आप हिंदी में पढ़ लीजिएगा, मैं इंग्लिश में आपको बताता हूं उसके बारे में, मतलब पहले मैं करता हूं। Number of activities that a manager can effectively handle, वो स्पैन कंट्रोल। देखिए यहाँ पे स्पैन कंट्रोल की बात की गई, की गई है, यानी एक तरह से आ, एक पर्टिकुलर टाइम स्पैन में, एक, एक पर्टिकुलर टाइम के अंदर हमें उन एक्टिविटीज को करना है, ये बताना है। Strict control of the manager over the staff, यानी एक मैनेजर का अपने स्टाफ में किस तरीके से कंट्रोल है ये बताता है। Different types of controlling mechanism in an organisation, यानी किसी संगठन में किस तरीके से उनको कंट्रोल किया जाता है ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत, ये बताता है। या फिर a specific period of control in an organisation, यानी किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक पर्टिकुलर अवधि, यानी एक विशिष्ट अवधि को हम लोग जो है स्पैन ऑफ कंट्रोल करते हैं। तो देखिए इनमें से जो करेक्ट आंसर है वो ये बताते हैं कि एक मैनेजर के द्वारा, एक मैनेजर के द्वारा कितनी सारी गतिविधि की जा सकती है जिसे वो हैंडल कर सकता है अपने, मतलब एक तरह से उन सब उनको संभाल सकता है। तो ये इसका करेक्ट आंसर आएगा। फर्स्ट जो है इसका करेक्ट आंसर है, यानी द गतिविधि, मतलब एक तरीके से एक मैनेजर के द्वारा, एक प्रबंधक के द्वारा के द्वारा की गई की जाने वाली गतिविधियां जिनको वो एक पूर्ण रूप से, सुचारू रूप से संभाल सकता है, वो जो है नियंत्रण अवधि के अंतर्गत आती हैं। तो please mark first as a correct answer. First जो है वो करेक्ट आंसर है। Okay, next question, question number seventh, who introduce the concept of scientific management, यानी किसने इनमें से वैज्ञानिक प्रबंधन की अवधारणा को पेश किया था, बताया था। पीटर ड्रकर है, F W Taylor, Henri Fayol, Peter A Fair Pair. Okay, तो देखिए यहाँ पर पीटर ड्रकर तो है, ये जो है ये इन्होंने तो इन्हें तो Management का गुरु माना जाता है, जिन्होंने जिन्होंने सबसे पहले Management के कॉन्सेप्ट को लेके आए थे ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर। तो इसका करेक्ट आंसर ये फर्स्ट नहीं है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है एफ डब्ल्यू टेलर। ओके, याद रहेगा एफ डब्ल्यू टेलर। और अगेन साइंटिफिक Management की थ्योरी को एफ डब्ल्यू टेलर ने किस ईयर में बताया था, आप मुझे उस ईयर का नाम बताएंगे, ईयर का नाम बताएंगे। ओके, चलिए next question, question number eight, question number eight, which level of management is responsible for execution of activities, supervision and monitoring. यानी अगर हम लोग प्रबंधन के लेवल की बात करें, उनके स्तर की बात करें, तो जो एग्जीक्यूशन एक्टिविटी है, सुपरविजन है और मॉनिटरिंग है, यानी जो किसी भी कार्य को करने का, किसी भी गतिविधि को करने का निष्पादन है, उसके ऊपर पर्यवेक्षण है, उसके ऊपर निगरानी जो है वो किस स्तर पर आती है, टॉप लेवल पर, मिडल लेवल पर, ऑपरेशनल लेवल पर या फिर लोअर लेवल पर यानी निम्न स्तर पर। तो अगेन आपका जो इसका आंसर जो है आपको ये बताना है कि जब भी हम लोग जो है किसी भी कार्य को करते हैं, यानी एग्जीक्यूशन ऑफ एक्टिविटी यानी किसी भी गतिविधि, गतिविधि को करने का यानी निष्पादन करने का, पूर्ण रूप से करने का, सुपरविजन यानी उस, उस कार्य को पूर्ण रूप से सर्वेक्षण करना, देन उसके बाद मॉनिटरिंग यानी उसके ऊपर निगरानी रखना। तो ये किसमें आता है, ये जो है आपका मध्य स्तर यानी मिडिल लेवल की मैनेजर, Management की जॉब्स के अंदर आता है। तो please mark second as a correct answer. Okay, next question, question number 9, which one of the following theory is based on the notion that individual attitude toward risk will vary? यानी हमें ये बताना है कि कौन से सिद्धांत के अंतर्गत ये बताया जाता है कि कोई भी व्यक्ति के द्वारा किए जाने वाला जो कार्य है उसका एटीट्यूड जो है, उसका जो अवधारणा है, उसकी जो दृष्टिकोण है, ये डिपेंड करता है, डिपेंड करता है कि वो जो है रिस्क को यानी जोखिम को किस लेवल पर देखेगा। ठीक है, preference theory, scientific management theory, Herzberg two factor theory या फिर hierarchical of needs theory. Okay, ये आपको बताना है। तो हम यहाँ पर जो है ये बताने को कोशिश कर रहे हैं कि जब भी कोई आदमी होता है यानी individual attitude toward risk will vary, यानी देखो सपोज करिए को, कोई कार्य है और उस कार्य के अंदर एक जोखिम है, तो वो हो सकता है उस जोखिम का जो लेवल है वो आपके लिए ज्यादा है, मेरे लिए कम है, या फिर किसी और के लिए कम है, उसके मेरे लिए ज्यादा है। तो ये डिपेंड करता है कि हम लोग उस कार्य को किस लेवल पर देख रहे हैं, यानी हमारा उस कार्य को देखने का नजरिया क्या है, तो वो डिपेंड करेगा उस पर्टिकुलर व्यक्ति के दृष्टिकोण पर। तो इसको हम लोग जो है प्रेफरेंस थ्योरी के अंदर लेकर आते हैं। इसमें आते हैं, प्रेफरेंस थ्योरी में आते हैं। तो please mark first as a correct answer. Okay, next question, question number 10, which of the following are following principle are related to scientific management? यानी कौन-कौन से ऐसे सिद्धांत हैं जो कि वैज्ञानिक प्रबंधन के अंतर्गत आते हैं। ओके, पहला जॉब एनालिसिस यानी कार्य विश्लेषण, यूनिटी ऑफ कमांड यानी जो हमारी कमांड है उन कमांड को एक तरीके से भेजना, डिवीजन ऑफ लेबर, श्रम विभाजन, स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर, कार्यकाल की स्थिरता, मैक्सिमम प्रॉफिट यानी अधिकतम लाभ। ओके, तो हमें बताना है। तो इसमें अगर आप देखें तो आपको करेक्ट आंसर आपको बताना है। ओके, अब देखिए यहां पर अगर देखें हमें जो है वैज्ञानिक प्रबंधन के बारे में बताना है। किसके बारे में बताना है? वैज्ञानिक प्रबंधन के बारे में। तो डेफिनेटली जॉब एनालिसिस तो आएगा ही आएगा, तो जॉब एनालिसिस तो आएगा ही आएगा, तो ये आएगा जॉब एनालिसिस यानी कार्य विश्लेषण आएगा। उसके बाद यूनिटी ऑफ कमांड जो है ये साइंटिफिक Management में नहीं बल्कि आ, ये वर्क को, को कराने के रूप में आती है, तो ये नहीं आएगा। डिवीजन ऑफ लेबर यानी किसी भी कार्य का कार्य श्रम विभाजन, ये भी आएगा। इसके बाद स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर, ये अगेन एम्प्लॉय का फैक्टर है, ये नहीं आएगा। देन मैक्सिमम प्रॉफिट ही आएगा। ओके, तो ए, सी और ई ये करेक्ट आंसर है। तो इसमें करेक्ट आंसर कौन सा है? थर्ड जो है आपका करेक्ट आंसर आएगा। ठीक, next question, question number 11, which state of AIDA model, AIDA model focuses on attracting the attention of a customer, यानी इनमें से कौन सा जो है हमारा जो कंज्यूमर है यानी जो उपभोक्ता है उनकी अटेंशन यानी उनके, उनके किसी भी कार्य, यानी जब हम कहते हैं कि अगर आपने अपने कंज्यूमर का यानी आप अपने उपभोक्ताओं की अगर अटेंशन को पा लेते हो, अट्रैक्ट कर लेते हो, तो एडा मॉडल किस स्टेज को फोकस करता है ये है। तो देखिए ए आई डी यानी ए मतलब आ, आपका जो, आपका जो है attention, then interest, desire, then action. ठीक है, तो ये हो गया attention, A, I for interest, D for desire and A for आखिरी में एक्शन। ठीक है, तो इसमें अगर देखा जाए तो डेफिनेटली जो आपकी पहली स्टेज है यानी कौन सी है, अटेंशन, ये इसमें आएगा। ओके, तो अब इसमें आपके सामने जो है यानी आपका ध्यान यानी अटेंशन, ये इसमें आएगा। तो पहला देखो मैं नाम भी लिख देता हूं, A for attention, A for attention, then second जो है वो है आपका इंटरेस्ट, ओके, देन थर्ड है आपका डिजायर, ये याद रखिएगा, एंड फोर्थ है आपका कौन सा है, आपका एक्शन। ओके, तो please mark 4 as a correct answer, यानी दो आपका ध्यान है, कस्टमर का ध्यान है, यानी जो अटेंशन है उसी के ऊपर जो है मेन फोकस रहता है कंज्यूमर का। ओके, तो please mark fourth as a correct answer. Next question, question number 12, the term marketing mix is first used by, यानी जो मार्केटिंग मिक्स जो टर्म है, जो शब्दावली है, वो किस Management गुरु के द्वारा बताई गई है James Clinton, Philip Kotler, G Armstrong, B A Greenberg. तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है आपका जेम्स क्लिटन है। ओके, याद रखिएगा जेम्स क्लिटन जो है इन्होंने मार्केटिंग मिक्स कॉन्सेप्ट को बताया था। तो please mark first as a correct answer. Next question, question number 13, segmentation किससे संबंधित है? Reference service, marketing survey report, digest service या इंडेक्सिंग सर्विस। तो यहां पर सेगमेंटेशन की बात कर रहे हैं, यानी जब भी हम लोग मार्केट का सर्वे करते हैं उसकी जो रिपोर्ट होती है, सेगमेंटेशन मतलब होता है पर्टिकुलर एक प्रोडक्ट के सेगमेंट की बात कर रहे हैं, यानी वो पर्टिकुलर सेगमेंट किस से संबंध रखता है, तो ये जो है मार्केट मार्केटिंग सर्वे रिपोर्ट के अंदर आता है। तो please mark second as a correct answer. दूसरा जो है वो आपका करेक्ट आंसर है। Next question, question number 14, which of the following constitute the marketing mix, यानी इनमें से मार्केटिंग मिक्स के अंदर किसको रखेंगे हम लोग? प्रोडक्ट को, प्रमोशन को, प्राइस को, परचेसिंग पावर को या फिर पोर्टेबिलिटी को। मार्केटिंग मिक्स से हम लोग क्या समझते हैं, यानी इनमें से कौन सा जो है वो मार्केटिंग मिक्स के अंदर आएगा? तो डेफिनेटली प्रोडक्ट तो आएगा ही आएगा कि भाई प्रोडक्ट क्या है, ठीक है, उसका प्रमोशन कैसे करेंगे, उसका प्राइस कैसे, तो ये तीनों चीज जो हैं ये हमारी प्रोडक्ट से रिलेटेड हैं, ठीक है। परचेसिंग पावर और जो पोर्टेबिलिटी है, देखो परचेसिंग पावर जो है वो हमारे कंज्यूमर से रिलेटेड होती है, और जो पोर्टेबिलिटी है वो हमारे एक तरीके से उसको बोला जाए जो लॉजिस्टिक का एलिमेंट है, तो वो अगेन यहां नहीं आएगा। तो प्रोडक्ट, प्रमोशन, प्राइस, ओके, ध्यान रहेगा आपका जो है इसमें करेक्ट आंसर आएगा। तो करेक्ट आंसर क्या हुआ? ए बी सी, फोर्थ जो है आपका करेक्ट आंसर है। Next question, question number 15, ISO 31000 is an international standard for library management, energy management, space management या फिर रिस्क Management. तो ये बताना है आपको आईएसओ 31000 जो है वो किस इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का मानक है, मतलब आपको बताना है स्टैंडर्ड है, ओके। तो ये किसका है आपका? ये रिस्क Management का जो है ये आईएसओ सर्टिफिकेशन है। आईएसओ सर्टिफिकेशन कौन सा है? Risk management. तो please mark fourth as a correct answer. Next question, question number 16, TQM यानी total quality management promotes the way in which a library is organised and perform its आईसीटी फंक्शन यानी इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी फंक्शन, ठीक है, तो ये है। तो total quality is seen as a hindrance to the library and information service. तो देखिए टोटल क्वालिटी Management यानी जो आपका क्वालिटी Management है, टोटल यानी कुल जो आपका क्वालिटी Management है उसके बारे में बात की गई है। तो देखो ये जो रीजन है ये तो गलत है, यानी टीक्यूएम जो है ये लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन साइंस के अंदर एक तरीके से आ, बाधा के रूप में कार्य करता है, तो ये ये तो जो है एकदम गलत कॉन्सेप्ट है, तो ये तो उसका आंसर आपका नहीं होगा, ठीक है। तो रीजन तो फॉल्स है, आर इज फॉल्स. हाँ ए ट्रू है, ए जो है एकदम सही है, यानी टोटल क्वालिटी Management की की वजह से हम लोग जो है जो अपनी लाइब्रेरी के अंदर उसको प्रॉपरली ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, साथ में जो भी उसके आईसीटी फंक्शन है उसके पूरे कार्य को कर सकते हैं। तो इसमें जो करेक्ट आएगा A is true but R is false. Okay, तो please mark first as a correct answer. Next question, question number 17, identify the primary elements of TQM, यानी इनमें से कौन कौन से तत्व हैं जो कि टोटल क्वालिटी Management के अंतर्गत आएंगे। Customer focus, total employee involvement, process centred या फिर अपग्रेडेड सिस्टम। तो इसमें हम लोग जो है टोटल क्वालिटी Management के अंदर हम लोग किस किस को रखेंगे। तो देखिए कस्टमर फोकस होता है, एम्प्लॉय का इन्वॉल्वमेंट भी देखा जाता है, प्रोसेस सेंटर भी देखा जाता है, बट अपग्रेडेड सिस्टम जो है ये जो है आपका टोटल क्वालिटी Management के अंदर का नहीं आता, बल्कि ये आपके मेंटेनेंस के अंदर आता है, मेंटेनेंस के अंतर्गत आता है। ओके, तो please mark A B C are correct, तो second is the correct answer, ठीक है, याद रहेगा। Next question, question number 18, who developed the 4C model of marketing communication, यानी इनमें से किसने 4C जो मॉडल है मार्केटिंग का, कम्युनिकेशन, उसे मार्केटिंग कम्युनिकेशन का वो बताया था। David Jobber and John Fay, Philip Kotler, C P Alpher, Michael Porter and H Smith. तो इनमें से हमें उनका नाम बताना है। तो देखिए यहां पर जो है David Jobber and John Fay जो थी इनका उन्होंने 4C model को बताया था, और ईयर आप बताएंगे मुझे, कुछ काम मैं आपको दे रहा हूं तो प्लीज ईयर मेंशन करेंगे, तो करेक्ट आंसर आपका फर्स्ट है। Next question, question number 19, in which of the following the activities are shown as a network of precedence relationship using activity on arrow network construction. यानी यहां पर ये एक तरह का Management टूल है जिसके अंदर हम लोग जो है वो कोई भी कार्य यानी पूरा कार्य, पूरा प्रोजेक्ट जो है कितने दिन लेगा, इसको हम लोग जो है शो करते हैं। किसके अंदर शो करते हैं? Activity on arrow network construction के अंदर। तो क्या है इसका TQM?
decision tree analysis, CPM या पर्ट। तो ये जो है आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो आपका पर्ट, यानी पर्ट एक ऐसा टूल है, साइंटिफिक टूल है जो कि इसमें इसके ऊपर काफ़ी मैथमेटिक्स के कॉन्सेप्ट भी है। हाँ, लाइब्रेरी के अंदर आपके अंदर कॉन्सेप्ट में नहीं है, बट ये अगर अगर आप Management की थ्योरी के अंदर डिटेल में जाएंगे तो आपको ये थ्योरी आपको दिखेगी मैथमेटिक्स की। ओके, तो इसमें जो करेक्ट आंसर है फोर्थ है, please mark fourth as a correct answer. Next question, question number twenty, इनमें से किसने जो total quality management TQM technique जो है जिसे एटी ट्वेंटी रूल कहते हैं वो मेंशन है, हमें बताना है। Pareto analysis chart, pie chart, fish bone diagram या फिर हिस्टोग्राम। तो हमें बताना है कि एटी ट्वेंटी रूल जो है, जो कि टीक्यूएम टेक्निक में आती है, वो किसके अंतर्गत आती है? वो आती है पैरेटो एनालिसिस चार्ट। किसमें आती है? Pareto analysis chart. तो please mark first as a correct answer. Okay, तो स्टूडेंट्स ये था आज का वीडियो, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो भाई लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और इसके अंतर्गत कोई भी अगर आपका डाउट है तो उसको आप मुझे बताइएगा। ओके, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, subscribe this channel, like this video and please share this video. Okay, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.